तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मटन काला भुना रेसिपी और ये बहुत ही टेस्टी और यम्मी है। तो फ्रेंड्स, मैं इधर ले लिया था डेढ़ किलो मटन, दो बड़ा ऑनियन, उसको कट कर लिया था पेस्ट करने के लिए, और लिया था दस मैं गार्लिक लिया था बड़ा साइज़ का, आप लोगों के पास छोटा होगा तो बारह से तेरह लेना। और मैं लिया था फाइव पीसेस, मैं लिया था चिली, ग्रीन चिली, और अदरक लिया था डेढ़ इंच। इस सारी चीज़ों को मैं पेस्ट बना लूँगी। और अभी डाल दूँगी Kashmiri red chilli powder one teaspoon. इसमें ज़्यादा तीखा नहीं होता है, सिर्फ कलर के लिए। और ब्लैक पेपर भी मैंने थोड़ा क्रश करके डाला था, ये ऑप्शनल है, नहीं भी डालोगे फिर भी ब्लैकिश ही होगा जो काला भुना रेसिपी है वो। तो फ्रेंड्स, अभी ये सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मैं मिक्स करके मैरिनेट करके ओवरनाइट छोड़ दूंगी। आप लोगों के पास ज़्यादा टाइम नहीं होगा तो भी चलेगा, एटलीस्ट वन आवर्स या टू आवर्स मैरिनेट करके भी कुकिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इधर मैंने ले लिया था थ्री रेड चिली और लिया था दो गार्लिक को थोड़ा राउंड पीसेस करके, और लिया था क्यूब करके ऑनियन। इस सारे इंग्रेडिएंट्स को मैं लास्ट में दिखाऊंगी क्या करना है। और इधर थोड़ा ड्राई मसाला लिया था जो फर्स्ट ऑयल में डालना है, तो इसके लिए मैंने इधर जो जो ड्राई मसाला लिया उसका नाम मैंने इधर लिख दिया, आप लोग थोड़ा फॉलो कर लेना। तो और भी अच्छे से ये रेसिपी बनाने के लिए लास्ट तक देखना, आप लोगों को I think ये रेसिपी बहुत अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स, ओवरनाइट मैरिनेशन के बाद मैं इसमें डाल दूंगी नेक्स्ट डे बेरिस्ता, और ये मेरा ख़रीदा हुआ था तो इसलिए मैंने इधर एक कप जैसा डाला था, थ्री मुट्ठी भर के। आप लोग घर में एक बड़ा ऑनियन को बेरिस्ता बना के भी डाल सकते हो। अभी मैं इसको अच्छे से मिक्स करके फाइव टू टेन मिनट्स छोड़ दूंगी, फिर इसको कुक करूंगी।
तो फ्रेंड्स, कड़ा गर्म होने के बाद मैंने इसमें 50 ग्राम्स लगभग ऑयल डाल दिया था, क्योंकि मैरिनेशन के टाइम मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला था ऑलमोस्ट डेढ़ सौ ग्राम जैसा 150 ग्राम जैसा। तो इस कुकिंग में 200 ग्राम ऑलमोस्ट ऑयल लगेगा आप लोगों को। और फिर ड्राई मसाला सब जो लिया था उसको ऑयल में फ्राई करने के बाद सारी जो मटन मैरिनेट करके रखे थे उसको उसके ऊपर डाल देना है और अच्छे से मिक्स करके ढक ढक के उसको कुकिंग करना है मीडियम फ्लेम में। पहले आपको मीडियम फ्लेम में 15 या 20 मिनट्स कुक करना है। तो फ्रेंड्स, पहले 15 मिनट्स मैं लीड बंद करके मीडियम फ्लेम में कुक किया था तो ऐसा बन गया था मटन। फिर मैं 20 मिनट्स कुक किया था, उसके बाद थोड़ा ऑयल छोड़ना शुरू हुआ था और पानी भी थोड़ा सूख गया था। ऑलमोस्ट 40 मिनट्स कुकिंग के बाद ऐसा सूख गया था मटन। फिर इसमें थोड़ा गर्म पानी मैं यूज़ करूँगी। आप लोगों को थोड़ा थोड़ा पानी यूज़ करके इसको चलाना है और सुखाना है, यही काम है, ज़्यादा आपको इसमें दिक्कत नहीं होगा आई थिंक. और मैं इधर गर्म पानी यूज़ किया था, आप लोगों भी गर्म पानी यूज़ करना तो मटन और भी जूसी बनता है और भी खाने का मज़ा बनता है, लेकिन ठंडा पानी यूज़ करोगे तो मटन थोड़ा जल्दी हार्ड हो जाता है। तो अभी मैं इसके ऊपर एक चौक लगाऊंगी। तो तड़का देने के लिए मैंने इधर मस्टर्ड ऑयल ले लिया था, इधर फिर से टेन फिफ्टीन ग्राम्स जैसा, और थ्री रेड चिली लिया था। और ये जो रेड चिली मैं फ्राई करूँगी इसमें थोड़ा स्पाइसी नहीं होगा, सिर्फ टेस्ट के लिए और स्मेल के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ। और अभी यूज़ करेंगे इधर ऑनियन जो क्यूब करके रखे थे और गार्लिक। तो इसको अच्छे से रेड करके फ्राई करके मैं डाल दूँगी मटन के ऊपर। तो और भी कलर जो है ब्लैकिश जैसा आने के लिए ये लिस्ट का जो स्टेप है, ये लास्ट वाला स्टेप आप लोगों को स्किप नहीं करना है। तो गाइस, मेरा जो Mutton Bhuna Kala Vuna रेसिपी है, ये बंगाली एक ऑथेंटिक रेसिपी है बांग्लादेश का, ये बन के एकदम रेडी हो गया है और बहुत ही खाने में मज़ेदार होता है। ये पुलाव, फ्राइड राइस और चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठा के साथ और भी ज़बरदस्त लगता है। और मैं लास्ट में इधर ऑप्शनल थ्री ग्रीन चिली डाला था, थोड़ा ग्रीन चिली का जो फ्लेवर है उसके लिए।
तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आई थिंक आप सभी को बहुत अच्छा लगा है तो please like, comment and share करना मत भूलना। और अभी तक जो लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करो और भी नया नया वीडियो और रेसिपी शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। और सब्सक्राइब करना मत भूलना, प्लीज़ बेल आइकन को दबा देना।